हेलो फ्रेंड्स जेशी क्रश्णा जेई जेला राम कैसे है सब आई होप ओल ओफ यू आर डूइंग वैल और अभी बज़े हैं इवनिंग के फाइव ओक्लॉक और अभी या को स्नेक्स में फिंगर चिप्स खाना है तो मैं बस उसी की प्रिपेर कर रही हूं और साथ ही साथ म मैं अपने जो इनिंग के बरतन है वो भी स्टेंड पर से लगा रही हूं अपनी जगह पर और यहां पर मैंने ओल भी रख दिया है गरम होने के लिए तो वो भी साथ ही साथ हो रहा है और मैंने फिंगर चिप्स भी अच्छे से वाश करके रख लिए हैं क्यूंकि उसमें प आपैल कर दो जोएगा मैं उसे फ्राइ कर दोंगी को अब ही मेरे बरतन भी बाकी है क्योंकि यह और में नास्ता करने के बाद ही मैं मौस्टली उसके बाद ही मैं बरतन और कपड़े का काम करती हूँ तो बस यहां पर ओल हो चुका है तो मैंने श्टार्ट कर दिया है और देखिए बन रहे हैं हमारी फिंगर चिप्स यहां को बहुत जादा पसंद है और यहां पर आप देख सकते हैं कि कितनी जादा सरारते चल रहे हैं पूरे दिन में ये लड़की 10 से 12 बार ये फ्रीज और फ्रीजर खोलती रहती हैं कितना भी बोलो कोई असर ही नहीं है इस पर पतानी क्या करती है पूरा दिन कभी फ्रीज खोलती है तो कभी फ्रीजर खोलती है और देखिए यहां पर हमारे फिंगर चिप्स बन चुकी है तो देखिए कितनी क्रिस्पी बन चुकी है मैंने इसमें कॉन फ्रॉर वगेरा कुछ भी नहीं मिलाया था बस ऐसे ही बनाई थी हाई फ्रेम पर रखे और थोड़ा सा वेट करें क्योंकि 3-4 मिनिट्स अगर जादा हो तो 5 मिनिट्स यह सा लगता है पर बहुत ही अच्छा बनता है कोई भी चीज इसमें मिलाने की जरूरत नहीं पड़ती अगर इंस्टन्ट आप ऐसे बनाना चाहे तो इसे बना सकते हैं और यहां पर देखिए ही आ गई है स्नेक्स करने और मैंने भी अपने लिए वाटर मेलन कट किया था मुझे यह सब अभी नहीं खाना था वैल वाला तो बस मैं वही खा रही हूँ और चल रही हमारी बाते क्योंकि मैं आफ्टरनून का पूरा टाइम हिया के साथ ही स्पैंड करती हूँ छे बजे तक और छे बजे के बाद ही वो खैलने चाहती है तो ठाइस से फाइव जिक्स ओकलोक हम दोनों मा बेटी साथ ही होते हैं और साथ ही टाइम स्पैंड करते हैं बच्चों को जादा से जादा टाइम हमें देना चाहिए क्योंकि इस भाग दोड़ी जिनगी में यह तो जरूरी हो गया है और अभी फ्रेंड्स डिनर की प्रिपेर के लिए मैं आ चुकी हूँ तो आज मेरी थोड़ी सी तबियत साम के बाद थोड़ी सा मेरा सर भारी हो गया हो गया था तो मैं सिर्फ बीरियानी प्रिपेर कर लगी हूँ हम सब के लिए तो उसके लिए बस मैंने जो लाल मिक सुकी होती है वो तड़के के लिए मैंने निकाल दिया और यह अब ही यही पूछ नही है कि मुमा क्या बना आज मेरी थोड़ी सी तब्येट थिक नहीं है इसलिए वो मुझे थोड़ी बहुत है पी करवा रही है और मैंने बिरियानी के लिए ओयल चड़ा दिया है तो 3 टेबल स्पून ओयल दिया है और इसमें सुखी मिर्च का तड़का पहले लगी का और फिर अद्रक और हरी मिर् और फिर सारे वेजिटेबल्स गेराट है और ओनियन मटर और केबेच और हिया को थोड़े से पोटेटो भी वाली ही पसंद है इसलिए एक चोटा सामेने आल पोटेटो भी डाला है और उसका चूंक डाल देंगे और वेजिटेबल्स डालने के बाद मेने याद दो कप चावल लिये हैं तो भी मैसीधा डाल दूँगी और फिर उसके पास बेसिक मसाले और लाल मिट्ज पाउडर, हल्दी पाउडर और धनिया पाऊडर देंगे और उसके बाद हम इसमे गरम मसाला अड़ करेंगे। वैस Вас इसमें बिरियानी मसाला अड़ करती हूं यहाज today अवैले वेरे अवैलेबल नहीं है इसलिए मैंने caf निकरिया उने मालनी घूएabil के राइस का मेजर का और आधा कप वेजिटेबल्स का इसे साब समय धाई कप डालूंगी इसे बहुत ही ज्यादा अच्छी बनेगी और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे देख सकते हैं अब फिर हम तीन विसल आने तक चला देंगे क्योंकि मैंने चावल को बिल्कुल भ फिर यहां पर मैं जो सारा कच्रा है वो सब बाहर रख दूंगी और सारे जो बर्तन है वो भी बाहर वो सिंगेरिया में रख दूंगी साथ ही साथ अगर हम किचन का कांटर टॉप पी क्लीन करने लगे तो बहुत ही इजी हो जाता है हमारा डिनर के बाद क्या काम और यहां पर मैं सेलेट के लिए ओनियन कट कर रही हूं क्योंकि बीर्यानी के साथ सिर्फ ओनियन और पापड़ी सब खाएंगे वहां पर यहांगे एम पर खाएंगे प्रॉड़ी सबस्क्त कर दो आएंगे प्रॉड़ी चाहिसों बाएंगे प्रॉड़ी ने के साथ बाएंगे सब्सक्राइब देखिए यहाँ पर हमारी बिरियाने बन चुकी है सिर्फ अभी अभी मैंने कुकर कूलाई है बहुती अच्छी बनी है उयां भी सब्सक्राइब जा देखिए और चुकी है बिरियानी बहुती टेस्टी बनी थी और थोड़ी स्पाइस भी मेले बनाई थी तो यहां पर्गेकन्स हमारा सारा काम कुका है और अभी हम लोग समर हैं तो बालकनी में बेटे हैं क्योंकि हमारी यहाँ कर्फ्यू लग चुका है रात नौ बजे के बाद का तो इसलिए हम अज कोई बार चकर लगाने नहीं गे वरना हम रोज जाते थे तो आज बस समर था तो हम लोग बस इस बालकने में बेठे थे और फैमली टाइम स्पाइन कर रहे थे और फ्रेंड्स थेंक्यू और बाबाई और डोंट फर्गेट तो सब्सक्राइब अजा मेरा भाफ थेंगर तो आजख कैमली टार फाफ बालकने मेरा हमाँ कर माजे खेम